सभी दोस्तों का बेस्ट स्टडी क्लास में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक नई क्लास लाए हैं। इस क्लास में हम आपको production technology for ornamental crops and map and landscaping से जुड़े हुए कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कराएंगे। यह प्रश्नोत्तर आपकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपरों से लिए गए हैं या प्रश्नोत्तर का विद सोल्यूशन आपको बताया जाएगा, या दोस्तों पार्ट वन है जिसमें हम आपको थर्टी प्रश्नोत्तर कराएंगे। तो समय को नष्ट न करते हुए बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्नोत्तर की ओर। और आज का हमारा पहला प्रश्न है, आर्च की श्रृंखला कहलाती है। A pergola, B topiary, C border, D किनारी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए परगोला। आर्च की श्रृंखला परगोला कहलाती है। प्रश्न नंबर दो, बारादरी इस उद्यान का मुख्य घटक होता है। ए पर्शियन उद्यान, बी मुगल उद्यान, सी ब्रिटिश उद्यान, डी जापानी उद्यान। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मुगल उद्यान। बारादरी मुगल उद्यान का एक मुख्य घटक होता है। प्रश्न नंबर तीन, अक्षरों एवं किसी आकृति को अलंकृत पौधे से सजाना कहलाता है। अक्षरों एवं किसी आकृति को अलंकृत पौधों से सजाना कहलाता है। A arch, B pergola, C carpet bending, D bending. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी परगोला। अक्षरों एवं किसी आकृति को अलंकृत पौधे से सजाना परगोला कहलाता है। प्रश्न नंबर चार, साइप्रस का मुख्य रूप से लगाए जाते हैं। साइप्रस मुख्य रूप से लगाए जाते हैं ए मुगल गार्डन में, बी ब्रिटिश गार्डन में, सी जापानी गार्डन में, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जापानी गार्डन में। साइप्रस मुख्य रूप से जापानी गार्डन में लगाए जाते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, बहता हुआ जल इस उद्यान का मुख्य घटक होता है। तो बहता हुआ जल किस उद्यान का मुख्य घटक होता है? ए जापानी उद्यान, बी मुगल उद्यान, सी पर्शियन उद्यान, डी ब्रिटिश उद्यान। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मुगल उद्यान। बहता हुआ जल मुगल उद्यान का एक मुख्य घटक है। प्रश्न नंबर छः, इंडोर उद्यान का प्रकार है। इंडोर उद्यान का प्रकार है। ए रॉक उद्यान, बी मून उद्यान, सी बोतल उद्यान, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बोतल उद्यान। इंडोर उद्यान एक बोतल उद्यान का प्रकार है। प्रश्न नंबर सात, एक्वावेरियम इस उद्यान का प्रकार होता है। एक्वावेरियम इस उद्यान का प्रकार होता है। ए ब्रिटिश उद्यान, बी इंडोर उद्यान, सी जापानी उद्यान, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी जापानी उद्यान।
सॉरी, इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी इंडोर उद्यान। एक्वावेरियम इस उद्यान का प्रकार होता है, तो आपको बता दें एक्वावेरियम इंडोर उद्यान का प्रकार होता है। एक्वावेरियम इंडोर उद्यान का एक प्रकार है। प्रश्न नंबर आठ, झूलती टोकरी हेतु उपयुक्त मौसमी पौधा है। झूलती टोकरी हेतु उपयुक्त मौसमी पौधा है। A hollyhock, B cosmos, C portulaca, D malva. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पोर्टुलाका पोर्टुलाका। प्रश्न नंबर नौ, लान लगाने हेतु सबसे जल्दी तैयार की विधि है। लान लगाने हेतु सबसे जल्दी तैयार की विधि है। ए बीज, बी टर्फिंग, सी डिबलिंग, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी टर्फिंग। प्रश्न नंबर दस, लान में सर्वाधिक लगने वाली घास है। लान में सर्वाधिक लगने वाली घास है। तो कौन कौन से दोस्तों घास हैं? Cynodon dactylon, B Poa pratensis, C Zoysia japonica, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए साइनोडॉन डेक्टायोलान। प्रश्न नंबर ग्यारह, मौलश्री का वानस्पतिक नाम क्या है? दोस्तों यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मौलश्री का वानस्पतिक नाम है A Cassia fistula, B Delonix regia, C Mimopus इल्जाई, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ग्यारह का उत्तर नंबर सी मिमोपस इल्जाई। प्रश्न नंबर बारह, लता एवं झाड़ी के रूप में प्रयुक्त होती है। A henna, B bougainvillea, C Rangoon creeper, D croton. तो दोस्तों आपको बता दें कि लता एवं झाड़ी के रूप में प्रयुक्त होती है, तो इसका सही उत्तर है बोगेनविलिया। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेरह की ओर, और हमारा प्रश्न नंबर तेरह है, कनक चंपा है। कनक चंपा क्या है? ए लता, सॉरी ए पेड़, बी लता, सी जाड़े की एक वर्षीय, डी झाड़ी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पेड़। प्रश्न नंबर चौदह, गुलाचीन है। गुलाचीन क्या है? ए लता, बी पेड़, सी झाड़ी, डी ए और बी दोनों। तो इसका सही उत्तर है बी पेड़। गुलाचीन एक पेड़ है। प्रश्न नंबर पंद्रह, डेलोनिक्स रेजिया वानस्पतिक नाम है। ए पीपल का, बी गोल्ड मोहर का, सी प्लास का, डी कचनार का। तो इसका सही उत्तर है उत्तर बी गोल्ड मोहर का। डेलोनिक्स रेजिया वानस्पतिक नाम किसका है? गोल्ड मोहर का। दोस्तों यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है।
प्रश्न नंबर सोलह, टपियारी हेतु उपयुक्त वृक्ष है। A peepal, B Ashok, सी बरगद, डी शीशम। तो इसका सही उत्तर है प्रश्न नंबर सोलह का बी अशोक। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सत्रह की ओर, और हमारा प्रश्न नंबर सत्रह है, अमलतास के फूलों का रंग होता है। ए लाल, बी काला, सी पीला, डी सफ़ेद। दोस्तों अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ अमलतास के फूलों का रंग कैसा होता है। अगर आपको पहले से मालूम है तो अवश्य बताएँ कमेंट बॉक्स में कि यह प्रश्न का उत्तर आपको मालूम है। नहीं मालूम है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाले सभी प्रकार के वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। तो अमलतास के फूलों का रंग होता है, तो अमलतास के फूलों का रंग पीला होता है। प्रश्न नंबर अठारह, डेलोनिक्स रेजिया के फूलने का समय है। ए दिसंबर जनवरी, बी जुलाई से मई, सी सितंबर अक्टूबर, डी फरवरी मार्च। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जुलाई मई जुलाई। डेलोनिक्स रेजिया के फूलने का समय होता है मई से या जुलाई। प्रश्न नंबर उन्नीस, ताज गार्डन किसका उदाहरण है? ताज गार्डन किसका उदाहरण है? ए निरौपचारिक, बी औपचारिक, सी मिश्रण, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी औपचारिक। ताज गार्डन औपचारिक उदाहरण है। प्रश्न नंबर बीस, वृक्षों की अधिकांश प्रजातियों का परासरण होता है। ए कटिंग से, बी टिश्यू कल्चर से, सी वीडिंग से, डी बीज से। तो दोस्तों अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी टिश्यू कल्चर से। वृक्षों की अधिकांश प्रजातियों का परासरण टिश्यू कल्चर द्वारा होता है। प्रश्न नंबर इक्कीस, राष्ट्रपति भवन उद्यान एक उदाहरण है। ए निरौपचारिक शैली का, बी औपचारिक शैली का, सी दोनों का मिश्रण, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी औपचारिक शैली का। प्रश्न नंबर बाईस, गैलार्डिया का हिंदी नाम है। ए जूही, बी चमेली, सी नौरंग, डी रात रानी।
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नौरंग। गैलार्डिया का हिंदी नाम नौरंग है। प्रश्न नंबर तेईस, जैसामिनम सेमबैक का प्रचलित नाम है। ए चमेली, बी बेला, सी जूही, डी उपयुक्त सभी। दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बेला। जैस्मिन सेमबैक बेला का प्रचलित नाम है। प्रश्न नंबर चौबीस, सुरक्षा हेतु इस झाड़ी को लगाते हैं। तो सुरक्षा हेतु किस झाड़ी को लगाया जाता है? ए इंगाडुलिस, बी गुड़हल, सी हीना, डी उपयुक्त सभी। तो प्रश्न नंबर चौबीस का ऑप्शन नंबर ए सही है, इंगाडुलिस को सुरक्षा हेतु झाड़ी के रूप में लगाते हैं। प्रश्न नंबर पच्चीस, शहरों में अधिकतर लगाया जाने वाला पाम है। तो किस प्रकार का सबसे ज़्यादा शहरों में पाम लगाया जाता है? A fan palm, B fishtail palm, C areca palm, D bottle palm. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सॉरी प्रश्न नंबर पच्चीस का ऑप्शन डी बोटल पाम। यह शहरों में सर्वाधिक लगाया जाता है। बोटल पाम को शहरों में सर्वाधिक लगाया जाता है। प्रश्न नंबर छब्बीस, झाड़ी जो पत्तियों की सुंदरता हेतु लगाते हैं। तो किस प्रकार की झाड़ी को सुंदरता हेतु लगाते हैं? ए एकलिफा, बी हीना, सी गंधराज, डी जेट्रोफा। तो प्रश्न नंबर छब्बीस का उत्तर नंबर ए सही है, एकलिफा। एकलिफा को सुंदरता हेतु लगाते हैं। प्रश्न नंबर सत्ताईस, जेट्रोफा पांड्रिकोलिया है। ए पेड़, बी झाड़ी, सी लता, डी गमले का पौधा। तो जेड्रोफ ए सॉरी जेट्रोफा पांड्रिकोलिया किस प्रकार का है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी झाड़ी। यह एक झाड़ी है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, सराका इंडिका वानस्पतिक नाम है। सराका इंडिका वानस्पतिक नाम किसका है? ए कदम का, बी सीता अशोक का, सी प्लास का, डी नीम का। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सीता अशोक का। सराका इंडिका सीता अशोक का वानस्पतिक नाम है। प्रश्न नंबर उनतीस, सीधे बीज बोकर लगाया जाने वाला जाड़े का मौसमी फूल है। A sweet alyssum, B sweet pea, C sweet William, D उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी स्वीट पी। या सीधे बीज, इसका सीधे बीज बोकर लगाया जाता है जाड़े के मौसम में। प्रश्न नंबर तीस, जो कि आज का हमारा लास्ट प्रश्न है।
वर्षा ऋतु का फूल है। तो निम्नलिखित में से वर्षा ऋतु का फूल कौन सा है? A kochia, B pansy, C salvia, D balsam. तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बालसम। यह वर्षा ऋतु का फूल है। दोस्तों अगला वीडियो में हम आपको 31 से 60 तक प्रश्नोत्तर कराएंगे, जो कि आपकी परीक्षा के लिए अत्यधिक लाभदायक साबित होंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। जय हिंद, जय भारत।